Hello class eleventh students, trigonometric functions के Miscellaneous Exercise के टेंथ क्वेश्चन को हम लोग आज की वीडियो में सॉल्व करेंगे। ये पूरे चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन है, तो बहुत ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, क्वेश्चन में हमें sine x by two, cos x by two और टेन एक्स बाई टू की वैल्यूज़ को फाइंड करना है। हमें साइन एक्स दिया है वन बाई फोर और क्वेश्चन में बोला है कि जो एक्स है वो सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा। ठीक है, अब मैंने आपको इस तरह के दो क्वेश्चन सॉल्व कराए थे। सपोज़ करिए ये आपका क्वाड्रेंट स्ट्रक्चर है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी के सभी पॉजिटिव होते हैं, सेकंड वाले में साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं, थर्ड वाले में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं और लास्ट वाले में कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। ठीक है, समझिएगा, हमें साइन एक्स गिवन है वन बाई फोर और हमें एक्स बाई टू वाले वैल्यूज़ को फाइंड करना है। ठीक है, समझिएगा, अगर एक्स सेकेंड क्वाड्रेंट में है तो एक्स बाई टू जो है कौन से क्वाड्रेंट में होगा? फिर एंगल अगर एंगल अगर सेकेंड क्वाड्रेंट में है तो एंगल का आधा फर्स्ट क्वाड्रेंट में पहुंच जाना चाहिए, यानी एक्स बाई टू जो है ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। ठीक है, इसी बात का इस्तेमाल करेंगे हम लोग। ठीक है, सबसे पहले हमें गिवन है साइन एक्स बराबर वन बाई फोर। हमें क्या गिवन है? साइन एक्स बराबर वन बाई फोर। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, साइन एक्स बराबर हमें वन बाई फोर गिवन है। हम लोग साइन एक्स के मदद से कॉस एक्स निकाल सकते हैं, तो हम लोग पहले कॉस एक्स निकालेंगे। देखिएगा कैसे। साइन एक्स जो होता है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू वन हो जाएगी, हाइपोटेनियस की वैल्यू फोर हो जाएगी। बेस का फॉर्मूला फिर क्या हो जाएगा? हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का square, that is sixteen minus one, that is root fifteen. ठीक है, इतना कैलकुलेशन तो आता ही होगा कि मैं ये मान लूँ कि अगर आपको पी की वैल्यू वन गिवन है, एच की वैल्यू फोर गिवन है, तो बी की वैल्यू तो आप निकाल ही सकते हैं। ठीक है, तो कॉस एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? कॉस एक्स की वैल्यू हो जाएगी बेस अपॉन हाइपोटेनियस। बेस आपका रूट फिफ्टीन है और हाइपोटेनियस आपका, बेस आपका रूट फिफ्टीन और हाइपोटेनियस आपका फोर है, लेकिन आगे माइनस का साइन लगाना पड़ेगा। कॉस एक्स में एक्स के आगे माइनस का साइन लगाना पड़ेगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि एक्स जो था वो तो सेकेंड क्वाड्रेंट में था और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस जो होता है वो नेगेटिव होता है, तो इसलिए कॉस के आगे माइनस का साइन लगाना पड़ेगा, है ना। कॉस एक्स की वैल्यू आ गई minus root fifteen by four. ठीक है, अब साइन एक्स की जरूरत नहीं है, साइन एक्स की जरूरत नहीं है, अब हम लोग बाकी चीज़ें निकाल लेंगे। ठीक है, इसको मिटा दे रहा हूँ, आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके चाहें तो नोट कर सकते हैं। ठीक है, इसको मिटा दे रहा हूँ, लिख दे रहा हूँ मैं किनारे कि कॉस एक्स की वैल्यू आ गई है minus root fifteen by four. अब मैंने आपको पिछले दो वीडियोज़ में लगातार एक ही चीज़ बताई है कि अगर आपको कॉस स्क्वायर एक्स पता हो तो इसका फॉर्मूला होता है one plus cos two x divide by two. ठीक है, ये फॉर्मूला होता है।
लेकिन अगर आप इस x के जगह, अगर आप इस x के जगह x बाई टू करेंगे तो फिर इस x के जगह भी x बाई टू हो जाएगा, फिर ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आपका एक और फॉर्मूला बन जाएगा cos square x by two जो होता है वो इक्वल होता है one plus cos x divide by two के, ठीक है। तो हम लोग अगर cos square x by two देखें तो ये इक्वल हो जाएगा one plus cos x by two के, तो जाएगा वन माइनस कॉस, कॉस की वैल्यू तो हमें पता है, कॉस की वैल्यू है minus root fifteen by four, हो जाएगा minus root fifteen by four whole divide by two. इसको आप तो सॉल्व कर ही लेंगे, इतना तो मैं ये मान ही सकता हूँ। सॉल्व करेंगे तो क्या जाएगा, cos square x by two बराबर four minus root fifteen divide by four whole divide by two, ये टू फोर में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एट हो जाएगा, तो जाएगा four minus root fifteen divide by eight, ठीक है। इसको मिटा दे रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा वीडियो को रिवाइंड करके। तो cos square x by two की वैल्यू क्या आ गई, four minus root fifteen by eight. ये जो स्क्वायर है उस साइड जाएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। तो कॉस एक्स बाई टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, root four minus root five, sorry root five मैं गलती से लिख दे रहा हूँ, रूट फिफ्टीन है, root fifteen divide by four eight sorry, और आगे प्लस या तो माइनस आएगा, स्क्वायर रूट जब भी आता है तो आगे प्लस माइनस साथ में लेके आता है, ठीक है। तो कैसे पता चलेगा प्लस में होगा कि माइनस में होगा cos x by two. X by two कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी के सभी पॉजिटिव होते हैं तो कॉस एक्स बाई टू भी पॉजिटिव ही होगा, नेगेटिव नहीं हो सकता, इसलिए इसको हटा के प्लस का साइन लगा देंगे और आपका कॉस एक्स बाई टू निकल आएगा। तो कॉस एक्स बाई टू आ गया है, मैं ऊपर लिख दे रहा हूँ कॉस एक्स बाई टू की वैल्यू आ चुकी है, ये है four minus root fifteen by eight और इस पूरे का रूट, ठीक है। अब इन सबको मिटा देंगे, उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके नोट ज़रूर कर लेंगे, ठीक है। और प्रैक्टिस भी कई बार करिएगा तभी आएगा ऐसा क्वेश्चन खुद से करने, ठीक है। अब देखिएगा हमें निकालना है sine square sine x by two, तो साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, one minus cos two x divide by two. तो इस एक्स के जगह, इस एक्स के जगह हम लोग मिटा के एक्स बाई टू रखेंगे, क्या रखेंगे, एक्स बाई टू। तो यहाँ पे भी एक्स बाई टू हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा, हमें sine square x by two का एक फॉर्मूला मिल जाएगा जो कि होता है one minus cos x divide by two, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा कि sine square x by two जो होता है वो one minus cos x divide by two के इक्वल होता है। कॉस एक्स की वैल्यू तो हमें पता ही है, वैल्यू पुट करेंगे तो वन माइनस फिर minus root fifteen by four whole divide by two, यही हमें मिलेगा, है ना। तो माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा तो हमें मिलेगा sine square x by two बराबर one plus root fifteen divide by four whole divide by two. अभी अब इस चीज़ को तो सॉल्व कर ही लेंगे ना, इतना तो मैं मान ही सकता हूँ। तो ये हो जाएगा four plus root fifteen divide by four whole divide by two, two four में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमें एट मिल जाएगा, इसको मिटा दिया मैं, ठीक है। तो हमें मिल जाएगा sine square x by two बराबर फोर प्लस ये जो टू है फोर मल्टीप्लाई जाएगा, four plus root fifteen divide by eight, ये स्क्वायर जो उस साइड जाएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो जाएगा साइन एक्स बाई टू बराबर रूट के अंदर four plus root fifteen divide by eight, और आगे प्लस माइनस का साइन आएगा, लेकिन क्योंकि x by two first quadrant में है तो साइन एक्स जो होगा वो पॉजिटिव होगा, इसलिए इसको हटा के सीधे सीधे पॉजिटिव लिखेंगे और हमारा साइन एक्स बाई टू का वैल्यू आ जाएगा, जो कि होता है रूट के अंदर four minus sorry four plus root fifteen divide by eight. ठीक है, अब मैं इन सबको मिटा दे रहा हूँ, अब इन सबकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके नोट कर लीजिएगा। ठीक है, अब हमें एक चीज़ और निकालना है, वो है tan x by two. Tan x by two तो निकालना बहुत ईजी होता है ना। टेन एक्स बाई टू जो है वो इक्वल होता है sine x by two divide by cos x by two के। ठीक है, साइन एक्स बाई टू की तो वैल्यू हमें पता ही है, रूट के अंदर four minus root fifteen divide by eight whole divide by cos x by two की वैल्यू पता है। ठीक है, ये प्लस है I think, four minus root fifteen divide by eight, ये एट से ये एट कट जाएगा, हमें मिलेगा root four plus root fifteen divide by root four minus root fifteen. तो टेन एक्स की भी वैल्यू आ गई, टेन एक्स बाई टू की भी वैल्यू आ गई। ठीक है, जो कि एकदम सौ परसेंट सही है। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो लाइक ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा टेन टू एक्स का फार्मूला, टेन टू एक्स का फार्मूला कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज के वीडियो में मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।